एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक भारत के 12 राज्यों में 1100 स्वास्थ्य शिविर आयोजित करेगा, जिससे ग्रामीण भारत के महत्वाकांक्षी जिलों के लगभग एक लाख लोगों को लाभ होगा। भारत के सबसे बड़े लघु वित्त बैंक एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने देश के 12 राज्यों में स्वास्थ्य शिविर आयोजित करने के लिए एक व्यापक पहल शुरू की है। इसकी शुरुआत 2 सितंबर 2024 को राजस्थान के सिरोही जिले में हुई और उद्घाटन शिविर का आयोजन और उद्घाटन आज 4 सितंबर 2024 को गुजरात राज्य के मोडासा तहसील के बाजकोट गांव में किया गया, जिसमें गांव के 75 से अधिक ग्रामीणों ने लाभ उठाया। इस पहल के माध्यम से बैंक के सीएसआर विभाग एयू फाउंडेशन का लक्ष्य 1100 शिविरों का आयोजन करके प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल से वंचित लगभग एक लाख लोगों को लाभान्वित करना है। पहले चरण की शुरुआत राजस्थान और गुजरात से हो चुकी है। इसके बाद आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, ओडिशा और मध्य प्रदेश सहित दस और जिलों तक विस्तारित किया जाएगा। ये शिविर ग्रामीण भारत के महत्वाकांक्षी जिलों पर लक्षित हैं, जिसका उद्देश्य वंचित समुदायों को स्वास्थ्य लाभ प्रदान करना है। मेडिकल टीमें बुनियादी स्वास्थ्य जांच करेगी, जिसमें वजन, ऊंचाई, हीमोग्लोबिन स्तर, रक्तचाप, रक्त शर्करा और खांसी, बुखार, त्वचा रोग और अन्य बीमारियों का आकलन करना शामिल है। बैंक संस्थापक, एमडी और सीईओ संजय अग्रवाल ने बताया कि मरीजों को निदान के आधार पर आवश्यक दवाएं भी प्रदान की जाएंगी और अनीमिया से पीड़ित प्रत्येक रोगी को विटिलिगो जागरूकता कार्यक्रम के हिस्से के रूप में गोलियों की 30 दिन की आपूर्ति भी मिलेगी। विशेष रूप से पिछले तीन वर्षों में एयूएसएफबी ने देश के 11 राज्यों में 2350 स्वास्थ्य जांच शिविर आयोजित किए, जिसमें सालाना औसतन 780 से अधिक शिविर लगे, जिससे एक दशमलव छह लाख लोगों को लाभ हुआ। अरावली ब्यूरो चीफ भरत ठाकुर की लाइव रिपोर्ट। भारत में तेजी से उभरता हुआ देश का मजबूत व राष्ट्रीय संगठन नेशनल मीडिया प्रेस क्लब में सदस्यता लेने हेतु पत्रकार, अधिवक्ता व समाजसेवी आज ही चौरानवे पचास बारह पच्चीस बानवे पर संपर्क करें और सदस्यता लेकर संगठित रहते हुए हर पीड़ित व जरूरतमंद की मदद करें।